इसा हिंदुस्तार जहांके नेता मोदी जी के नरेन मोदी के विरोध में इतने अधिक गिर गए हैं कि सेना की शहादत पर सवाल करते हैं उनको बार बार कहा गया कि ये सवाल उठाएंगे तो आपकी तस्वीर पाकिस्तान के टीवी पर दिखाई पड़े हैं और मैंने खुद देखा हैं आमद शाह कुरेशी उनके विदेश मंतरी हैं उनका मैं इंटरिवू देख रहा था उन्हें कहा पाकिस्तान के सारे दल इमरान खान के साथ हैं क्या हिंदुस्तान के दल साथ में हैं नहीं है और बाद में सबका कमेंट चल रहा था कल मोती जी ने एक बहुत बड़ी बात कही है अब मैं चाहता हूँ आपके इलाके के वोटर के घर घर में ये बात जानी चाहिए कि चुनाओ का मुद्दा क्या है ये चुनाओ का मुद्दा है कि आपको बाला कोट का सबूत चाहिए उरी का सबूत चाहिए या आपको देश के लिए शहीद होने वाले सपूत चाहिए यह तै करना है याद करिए मुझे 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 जी ने कहा कि सारे मंत्री जाओ जो पुलवामे में में लोग मरे गए जाओ अंतिम संस्कार में जाओ कि मैं गया था तारेगना मतोडी के आगे वो संजय शहीद हुआ था लगा नौजवान ने कमाल कर दिया हजारों की संख्या में बड़ बड़े तिरंगे लेके चिंगल पड़े पत्वा में हम लोग पहुँचे इतना रास्ते में भीड थी कि शहीद का शव लेट से हमान है यह हिंदुस्तान देश फक्तों का हिंदुस्तान है और यह हिंदुस्तान क्यों हमारे साथ आता है यहां अरुन जी खड़े हैं बाकी लोग खड़े राजिंदर गुप्ता जी खड़े हैं बागुराम जी सिंग खड़े हैं सितराम पांडे खड़े आप सभी तेरा वैभ हो अमर रहे मा हम दिन चार रहे न रहे जाद है ना ये सिखाया गया हम देश के लिए जीवन होम करना है अब ऐसे में एक तरफ नरिंडर मोदी ऐसा इमानदार प्रामानिक वेक्ती है कर मैंने बात बाकीपूर के भी कारेक्रम में कही थी आज यहां भी कहूंगा और मैं चाहता हूँ ये बात आप अपने मद्दान में घर घर पहुँचाईए मद्दाताओं क्या नरिंडर मोदी की इमानदारी क्या है वो चौदा साल पुजलात के मुख्यमंतरी थे उनका पहले बैंक के काउंट नहीए था वो इसी दर मुख्यमंतिय बने थे जब वो पनान मंतरी बने दिल्ली आ रहे थे तो उनके सेड़टर ने का कि सर आपके बैंक अकाउंटमे कुछ पैसा है अब आप दिल्ली जा रहे है भारत के पधार मंतरी बनने के लिए क्या करना है क्या दिरदेश कितना पैसा का 21 लाक रुपया है क्या चेक बुक लाओ उन्हें चेक साइन किया का पैसा निकालो और यह सारा पैसा हमारे मुख्य मंत्रिकारले के चपरासी उनके बच्चों को बांट दो जिन्होंने हमारी 14 साल से वाती इसका कुछ मतलब समझते हैं आप लोग ये खरदय है हिम्मत है तो हम सरहत के पार जाकर आतंकवादियों को छुट्टी करेंगे और निर्देश क्या था एक भी पा साहस आत्मिश्वास से बरा हुआ और हमने अगर देश की सुरक्षा की काम किया तो उच्छुला भी दिया आट करोड डिजिटल इंडिया का भी काम किया सबसे अधिक हम लोगों ने स्टार्ट अप को भी आगे बढ़ाया भरत तो दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक टाक राजदूत तीस साल की सेवा के बाद बनते हैं लेकिन भारत के राजदूत के रूप में जितना सम्मान हमको नरेंद मोदी जी की सरकार में मिलता है उतना पहले कभी नहीं मिला ये भारत की टाकत बनाये हैं तो क्या किस और देखिए इनका घटिया बन आज सबसे दो करोड लोगों को आईश्मान भारत का कार्ट दे दिया गया मतलब पांच लाग तक का आपको राशी मिलेगी फ्री आफ कॉस्ट मम्ता जी हैं 36 गड़ है कॉंग्रिस की सरकार है वो लोग सहयोग नहीं कर रहे हैं अब इसमें क्या पॉलिटिक्स है भाई किसानों के 12,000 वो भी सप पंधन याद है ना बंगाल में कारक्रम हुआ था ना मनता जी का याद है कि नहीं याद है और वहां आपके सांसर जी भी गए थे याद है कि भुल गए आप और आपके प्रधान मंत्री को उन्दोंने क्या क्या कहा था आपने टीवी पर देखा होगा मुझे बोलने की ज़रूत नहीं है लेकिन हो क्या रहा है इधर तो एक नेता है नरेंद्र मोदी लोक प्रियर एक कारिक्रम है इंडिये का साथ है बीजेपी के अगवाई है देश को आगे बढ़ाना है उधर नेता का क्या आल है मायवत्ती जी ने कहा कि मुझे एलेक्शन लड़ने की क्या जरूरत है मुझे प्राइब निश्टर बनना होगा तो हम किसी के स्तीफा दिलवा देंगे तो ममता जी ने कहा मैं भी तो हूँ तुम कहां से आ गई तो अकिलेश जी ने कहा हम कैसे पीछे है तो पेंका जी ने कहा मेरा भाईया भी तो है राहूल गांधी वो क्यों नहीं तो दो दिन से ये भी ख़बर चल रही थी कि तेजस्वी जी भी तो जवान है वो भी तो भारत के प्रदान मंत्री बनना है कोई मलाक है क्या यह एक सो तीस करों का देश है यह और मैं चाहता हूँ कि यह बात आप पहुंचाईए अपने मदाताओं के घर घर तक कि आपको कैसा प्रदान मंत्री चाहिए नरेनर बोदी या एक हफ़ते का प्रदान मंत्री या चार महिने का प्रधान मंत्री या आठ महिने का प्रधान मंत्री देखो मित्रों मैं हवा की बात नहीं कर रहा हूँ वी पी सिंग थे दस महिना प्रधान मंत्री चंद शेखर थी थे चार महिना प्रधान मंत्री देवे गोड़ा आये अब उक्रा हाटावल जरूरी है समझ गए आप फिर आगए गुजराल साहब कैसे देश ऐसे चलेगा आज भारत को चाहिए एक सशक प्रधान मंत्री ये बाते मैं दोस्तों इसलिए कह रहा हूँ कि ये मामला नहीं रहने वाली है ये मैं आपको पहके जा रहा हूँ मैं उनकी आवाज बनने वाला कैसे बनूँगा अरुम जी के साथ नितिन नवीन के साथ सितराम पांडे जी के साथ नंकिशो जी के साथ सज्जी चुरसे के साथ और आपके साथ हम लोग सब लोग मिलकर पत्ना कात्या वात्या है